हेलो दोस्तों, welcome to Veenaaz kitchen. आज हम बनाएंगे साबूदाने से एकदम नई रेसिपी जो कि बहुत ही कम तेल में बनकर तैयार हो जाती है और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो एक बार आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना, आपको भी बहुत पसंद आएगी। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक कप साबूदाना लेंगे। साबूदाना को पहले सूती कपड़े से एक बार अच्छी तरीके से पोंछ लें ताकि ऊपर की डस्ट निकल जाए। लो फ्लेम पे आठ से दस मिनट के लिए हमें इसे इसी तरीके से भूनना है। ये अच्छी तरीके से एकदम क्रिस्पी हो जाएंगे तब तक हमें इसे भूनना है। साबूदाना एकदम रेडी हो चुका है। अब हम इसे अच्छी तरीके से ठंडा कर लेंगे। फिर एक मिक्सर जार में एकदम फाइन पीसना है हमें, इसके मोटे दाने नहीं रहना चाहिए। आप चाहे तो इसे छान भी सकते हैं। अब साबूदाने के आटे को हम अलग बर्तन में निकाल लेंगे और इसमें दो मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू को हम ग्रेट करके डालेंगे। तो आलू के भी बड़े चंक्स इसमें नहीं रहना चाहिए। अब हम इसमें मिक्स करेंगे वन फोर टीस्पून काली मिर्च का पाउडर और स्वाद के अनुसार सेंधा नमक। इसे पहले हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। आटा और आलू अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो इसमें हम बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे। अब जितना हमने साबूदाना लिया था लगभग उतना ही हमें पानी यूज़ करना है और इसे अच्छी तरीके से एक सॉफ्ट आटे की तरह गूंद लेना है। आप चाहे तो इसे हाथ से भी मिक्स कर सकते हैं। इसे हमें बिल्कुल भी गीला नहीं रखना है। तो ये देखिए लगभग एक कप पानी हमने यूज़ कर लिया है और अच्छी तरीके से हमारा साबूदाना का जो आटा है वो बिल्कुल तैयार हो गया है। ये देखिए कितना सॉफ्ट है, हाथ में बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। अब हम इसे ढककर पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे और तब तक हम इसकी फिलिंग तैयार कर लेते हैं। इसके लिए हमने एक मिक्सचर जार लिया है। इसमें डालेंगे आधा कप हम भुनी हुई मूंगफली, दस से बारह हम भुने हुए काजू इसमें डालेंगे। इसके साथ ही थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे, जितना तीखा पसंद करते हो उस अनुसार हरी मिर्च, करी लीव्स दस से पंद्रह। अब हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच नारियल का पाउडर। आप फ्रेश कोकोनट भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही स्वाद के अनुसार सेंधा नमक और एक चौथाई चम्मच हम इसमें चीनी डालेंगे। इसे अच्छी तरीके से हमें दरदरा पीस लेना है। इस तरीके से एक पाउडर तैयार हो जाएगा। इस पाउडर को हम एक अलग बर्तन में निकाल लेंगे। ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। इसे इस तरीके से हल्के हाथों से दबाते हुए हम इसके छोटे-छोटे इस तरीके से बॉल्स तैयार कर लेंगे। सारे बॉल्स तैयार हो गए हैं और आटा भी हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है। तो इस तरीके से हम एक छोटी सी लोई लेंगे, इसे हल्का सा इस तरीके से प्रेस करेंगे हल्के हाथों से। अब हम इसके बीच में बॉल रखेंगे और बॉल को चारों तरफ से अच्छी तरीके से आलू और साबूदाने के आटे से कवर कर देंगे। तो आप इसे कोई सा भी शेप दे सकते हैं अपनी पसंद का। इस तरीके से ये बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है। अगर आपको दिक्कत हो रही हो तो हाथों में थोड़ा सा तेल लगा सकते हैं। तो बॉल्स हमारे सारे तैयार हो गए हैं। इसी तरीके से हम सारे बॉल्स तैयार कर लेंगे। आप चाहे तो इन साबूदाना बॉल्स को डीप फ्राई भी कर सकते हैं और हल्का सा टिक्की का शेप दे के तवे पे भी बना सकते हैं। मैं यहाँ अप्पे के सांचे में इन बॉल्स को बना रही हूँ। तो थोड़ा-थोड़ा तेल हमने डाला है और थोड़ा सा तेल ऊपर से ग्रीस किया है।
एक तरफ से जब अच्छी तरीके से क्रिस्पी हो जाए तभी हमें इसे पलटना है, वरना ये चम्मच में चिपकने लगेंगे। ढक ढक कर 10 से 15 मिनट हमें इसे अच्छी तरीके से मीडियम फ्लेम पे पकाना है, जब तक ऊपर की लेयर पूरी तरीके से क्रिस्पी नहीं हो जाती है। तो ये देखिए एकदम क्रिस्पी साबूदाना बॉल्स बनकर बिल्कुल तैयार है। आप इसे खट्टी मीठी चटनी के साथ खाएं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो नेक्स्ट टाइम इसे व्रत में ज़रूर बनाकर देखें। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को Like share करें। चैनल पर नए तो इसे subscribe करना ना भूलें। ऐसी और रेसिपी देखने के लिए बने रहिए Veenaaz Kitchen के साथ। धन्यवाद।